Indian Idol का सीजन ग्यारह काफी सुर्खियां बटोर रहा है। शो पर हर हफ्ते नया एपिसोड होता है। हर एपिसोड में शो पर नए मेहमान पहुंचते हैं और इस हफ्ते भी शो पर एक खास मेहमान पहुंचने वाले हैं। इस हफ्ते शो पर श्रद्धा कपूर और वरुण धवन पहुंचने वाले हैं। ये दोनों अपनी film street dancer three D का प्रमोशन करने के लिए सेट पर पहुंचेंगे। इन दोनों के साथ ही सेट पर एक खास मेहमान भी आने वाले हैं। वो खास मेहमान हैं बॉलीवुड इंडस्ट्री को डिस्को और पॉप से रूबरू करवाने वाले Bappi Lahiri. Bappi da Indian Idol के सेट पर अपनी गोल्डन जुबली पूरी होने पर आने वाले हैं और indian idol के कंटेस्टेंट बप्पी दा को अपने गानों से ट्रिब्यूट देने वाले हैं। इन पचास सालों में बप्पी दा ने बॉलीवुड इंडस्ट्री को तमाम तरह के फेमस गाने दिए हैं। वहीं डिस्को और पॉप क्या होता है ये भी बप्पी दा ने ही बॉलीवुड को बताया है। शो ने एक वीडियो शेयर कर इसकी जानकारी दी है, जिसमें indian idol के जज विशाल ददलानी और शो के होस्ट आदित्य नारायण हाथ पकड़कर बप्पी दा को स्टेज पर लाते हुए दिख रहे हैं। सभी ने बप्पी दा का खड़े होकर welcome किया। आदित्य बप्पी दा से पूछते हैं कि बप्पी दा पचास सालों का ये सफ़र, इस पर बप्पी दा कहते हैं कि मैं यहाँ सिर्फ indian idol के लिए आया हूँ because I love Indian Idol. साथ ही बप्पी दा ने कहा कि ये जो पचास साल हुए हैं, ऐसा लगता है कि ये सपना है, कैसे निकल गया मुझे पता ही नहीं लगा। आप लोगों का बस प्यार चाहिए। इसके बाद बप्पी दा एक गाना भी गाते हैं। सेट पर बप्पी दा ने दे दे प्यार दे गाया। बप्पी दा के गाने को सुनकर सभी झूम उठे। अब जब बप्पी दा सेट पर पहुंचेंगे तो सेट पर उनके गानों की धूम मचने वाली है। बप्पी दा को इंडस्ट्री में पचास साल पूरे हो चुके हैं। इन पचास सालों में बप्पी दा ने म्यूजिक इंडस्ट्री को कई यादगार गाने दिए हैं। बप्पी दा के इन्हीं गानों की धूम सेट पर मचने वाली है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.